साथियों, इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ शहर के गरीब और बेघर व्यक्ति के लिए भी एक नई सोच के साथ हमारी सरकार काम कर रही है। देश का जन जन गवाह रहा है कि कैसे एक तरफ चमचमाती सोसाइटी बन गई और दूसरी तरफ झुग्गी झोपड़ी का विस्तार होता रहा। हमारे यहां व्यवस्था ऐसी रही कि जो घर बनाते हैं, कारखाने चलाते हैं, उद्योगों को ऊर्जा देते हैं, वो झुग्गियों में रहने को मजबूर हो गए। इस स्थिति को बदलने का प्रयास अटल जी ने शुरू किया। शहरों के गरीबों के लिए घर बनाने का एक अभियान चलाया। इसके तहत साल 2000 में यहां सोलापुर में रहने वाले कामगारों को झुग्गी और गंदगी के जीवन से मुक्ति दिलाने का प्रयास हुआ। करीब करीब 10,000 कामगार परिवारों ने एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाकर अटल जी की सरकार को प्रस्ताव भेजा और 5-6 वर्षों के भीतर उनको अच्छे और पक्के घरों की चाबी भी मिल गई। मुझे खुशी है, 18 वर्ष पहले जो काम अटल जी ने किया था उसी को विस्तार देने का, आगे बढ़ाने का अवसर फिर एक बार हमारी सरकार को मिला है। आज गरीब कामगार परिवारों के 30,000 घरों के प्रोजेक्ट का शिलान्यास यहां हुआ है। इसके जो लाभार्थी हैं वो कारखानों में काम करते हैं, रिक्शा चलाते हैं, ऑटो चलाते हैं, रेहड़ी ठेले पर काम करते हैं। मैं आप सभी को विश्वास दिलाता हूं कि बहुत जल्द आपके हाथों में आपके अपने घर की चाबी होगी, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। भाइयों बहनों, ये विश्वास मैं आपको इसलिए दे पा रहा हूं कि बीते साढ़े चार वर्षों में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, उसकी रफ्तार ने लाखों गरीब परिवारों के जीवन स्तर को ऊपर उठाया है। शहरों में पहले कैसे घर बनते थे और अब कैसे घर बन रहे हैं, पहले सरकार किस गति से काम करती थी, हम किस गति से काम कर रहे हैं, आज थोड़ा मैं इसका भी उदाहरण देना चाहता हूं।
साथियों, 2004 से 2014 के 10 साल दिल्ली में रिमोट कंट्रोल वाली सरकार चलती थी। 2004 से 2014 10 सालों में शहरों में रहने वाले गरीब भाई बहनों के लिए सिर्फ 13 लाख घर बनाने का कागज पर फैसला हुआ, कागज पे। और इसमें से 13 लाख यानी कुछ नहीं है इतने बड़े देश में, फिर भी वो निर्णय कागज पे हुआ। काम कितनों का हुआ? इतने बड़े देश में सिर्फ 8 लाख घरों का काम हुआ। 10 साल में 8 लाख, यानी एक साल में 80,000। इतने बड़े देश में एक साल में 80,000। ये मोदी सरकार देखिए, अकेले सोलापुर में 30,000, जबकि भाजपा सरकार के दौरान बीते 4.5 वर्षों में उनके समय 13 लाख कागज पे तय हुआ था, हमने 70 लाख सेवन जीरो शहरी गरीबों के घरों को स्वीकृति दी जा चुकी। और अब तक 10 साल में जो नहीं कर पाए, हमने 4 साल में 14 लाख घर बना करके तैयार हो चुके हैं। इतना ही नहीं, जिस तेजी से काम चल रहा है, बहुत ही निकट भविष्य में 37 लाख घरों का काम और पूरा होने वाला है। सोचिए, उनका 10 साल का रिकॉर्ड और हमारे 4.5 साल का रिकॉर्ड, कितना जमीन आसमान का अंतर है। अगर उनकी गति से हम चलते तो आपके बच्चों के बच्चों के बच्चों का भी घर बनता कि नहीं बनता हम कह नहीं सकते। ये फर्क ही दिखाता है कि उन्हें गरीबों की कितनी चिंता रही होगी, इससे पूरा अंदाज आता है। साथियों, हमारी सरकार शहर के गरीबों की नहीं बल्कि यहां के मध्यम वर्ग की भी चिंता कर रही है। इसके लिए भी पुराने तौर तरीकों में बड़ा बदलाव किया गया है। भाइयों बहनों, निम्न आय वर्ग के लोगों के साथ साथ 18 लाख रुपए सालाना तक कमाने वाले मध्यम वर्ग के परिवारों को हम योजना के तहत लाए हैं। इसके तहत लाभार्थी को 20 वर्ष तक होम लोन पर लगभग 6 लाख रुपए तक की बचत सुनिश्चित की गई है। 6 लाख की ये बचत मध्यम वर्ग का परिवार अपने बच्चों के लालन पालन और पढ़ाई लिखाई में इस्तेमाल कर सकता है। यही ईज ऑफ लिविंग, यही सबका साथ सबका विकास।